नमस्कार, जय हिंद साथियों, मैं विवेक औदिच्य आप सभी बच्चा पार्टी का हार्दिक स्वागत, वंदन, चंदन और दोस्तों अभिनंदन करता हूं आपके अपने प्लेटफॉर्म teachers Express पर। Teachers Express एक सफर मंजिल की ओर। उम्मीद करते हैं दोस्तों आप सभी लोग थंबनेल को देखकर ही वीडियो पर क्लिक किया होगा। कहां से पढ़े संस्कृत और कैसे पढ़े संस्कृत, क्या है नया सिलेबस, क्या सिलेबस में कुछ बदलाव भी हुआ है, सर संस्कृत समझ नहीं आती, सर संस्कृत का पेपर संस्कृत में लिखा होता प्रश्न ही नहीं समझ में आता सर, उसका उत्तर कैसे दें। तो दोस्तों इस सारे के सारे आपके प्रश्न के जवाब इस वीडियो के अंतर्गत आप सभी लोगों को मिलने वाले हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों अगर मैं बात करूं आप सभी लोगों से संस्कृत को लेकर के, तो ctet का एग्जाम है, तो संस्कृत का जो पेपर होता है उसकी जो भाषा होती है, प्रश्न की जो भाषा होती है वह आपकी संस्कृत होती है। यानी कि संस्कृत का पेपर संस्कृत भाषा में ही लिखा होगा, आएगा। किसी भी सिलेबस को पढ़ने से पहले या किसी भी एग्जाम को क्रैक करने से पहले उसका पैटर्न पता होना चाहिए। तो उस पर पहले डिस्कस करते हैं, फिर बताते हैं क्या पढ़ना है और क्या नहीं पढ़ना और कहां से पढ़ना है। तो संस्कृत का पेपर दोस्तों 30 नंबर का होता है आपका। ctet एग्जाम में संस्कृत का पेपर 30 नंबर का होता है, इसमें से 15 नंबर की आपकी पेडागोजी आती है और 15 नंबर की आपकी पैराग्राफ आता है। 7 नंबर का गद्यांश होगा या पद्यांश होगा, 8 नंबर का गद्यांश होगा या पद्यांश होगा। टोटल मिलाकर के आपके 15 नंबर की पेडागोजी और 15 नंबर का गद्यांश या पद्यांश। अब हम लोग आगे बढ़ते हैं। अगर मैं बात करूं sanskrit pedagogy के सिलेबस को लेकर के, तो 15 नंबर का आपका ये सिलेबस रहा। शिक्षण के संस, देखो एक बात आप सभी लोग दिमाग में बिठा लो, चाहे हिंदी भाषा हो और चाहे संस्कृत भाषा हो, दोनों को पढ़ने का नजरिया एक रखो। बस तुम्हें इतना करना है कि संस्कृत का पेपर संस्कृत में लिख के आएगा और हिंदी का पेपर हिंदी में लिख के आएगा। भाई भाषा हिंदी भी है, भाषा संस्कृत भी है, तो भाषा शिक्षण की जो शिक्षण शास्त्र होगा, जो पेडागोजी, वो चेंज तो हो नहीं सकती। तो आपको ये बात दिमाग में बिठा के रखनी है कि जब भी आप पेडागोजी पढ़ें, अगर हिंदी की पेडागोजी पढ़ रहे हैं तो इसका मतलब आपने संस्कृत की पेडागोजी ऑलरेडी क्लियर कर ली, बस समझ डेवलप करने की बात है, वो मैं इस वीडियो के अंतर्गत बता दूंगा। संस्कृत शिक्षण उद्देश्य आपका फर्स्ट टॉपिक रहने वाला है। भाषा कौशलम, जैसे हिंदी में भाषा कौशल होते हैं सुनना, बोलना, पढ़ना और लिखना, इसमें भाषा कौशल होते हैं वही सुनना, बोलना, पढ़ना और लिखना, बस इसमें संस्कृत में लिखा होता श्रवणम, संभाषणम, पठनम और लेखनम, बस इतना अंतर है। शिक्षण विधियां आपको पढ़नी है, वही शिक्षण विधियां हैं, शिक्षण सूत्रम वही है, ज्ञाता अनुसार, ज्ञात ज्ञात से अज्ञात की ओर, सरल से कठिन की ओर, आगमन से निगमन की ओर, वही सब है, बस संस्कृत में लिख के आ जाएगा। की ओर लिखा होगा जहां पर हिंदी में, वहीं पर संस्कृत में प्रति लिखा होगा।
प्रति लिखा होगा, संस्कृत में प्रति लिखा होगा, हिंदी में है लिखा होता, संस्कृत में अस्ति लिखा होगा, इतना मात्र अंतर है। संस्कृत में चा लिखा होगा और हिंदी में और लिखा होगा, संस्कृत में चा होता है और का मतलब। आगे बात कर ले, शिक्षण सिद्धांत भी आपको वही पढ़ने हैं। अब मैं बात करूं आप सभी लोगों से, मूल्यांकन की प्रविधियां कौन कौन सी हैं। सतत मूल्यांकन, व्यापक मूल्यांकन को आपको डिटेल्ड से पढ़ना है, यहीं से प्रश्न बनेगा और हर बार बना, इस बार भी बनेगा। सहायकोपकरण, सहायक उपकरण क्या क्या है, शिक्षण को पढ़ाने के सहायक उपकरण क्या है। श्यामपट्ट है आपका, पाठ्य पुस्तक है और आपका अधिगम है जिससे आप विषय वस्तु है, और साथ ही साथ आपके सारे चौक, डस्टर, विद्यालय, कक्षा, कक्ष, टेबल, सारे सहायक अधिगम सामग्री में आ जाएंगे। अधिगम अक्ष, रेडियो, टेप रिकॉर्डर, प्रोजेक्टर, ये सब सहायक उपकरण हो जाएंगे। अधिगम अक्षमता दोस्तों वैसे तो हिंदी में सीडीपी में आठ होती हैं, इसमें चार ही पूछी जाती हैं। गणित संबंधित डिस्कैलकुलिया, पठन संबंधित डिसलेक्सिया, अलेक्सिया, लेखन संबंधित डिस्ग्राफिया और अग्रेफिया। बस इतने में आपका एक फंस जाता है क्वेश्चन, बस ये आपको याद रखना है। और बहुभाषिकता से कम से कम दो से तीन क्वेश्चन हर बार sanskrit pedagogy में पूछे जाते हैं, इसको अच्छे से पढ़ के जाना। एक पॉजिटिव निगेटिव टैग वर्ड मैं आपको बताए दे रहा हूं। बहुभाषिकता के लिए अगर संज्ञान, संज्ञानात्मक विकास आ जाए या प्रश्न में संसाधन लिखा आ जाए तो तुम्हारा राइट आंसर होता है। ठीक है बच्चा। साथ ही साथ आपको पॉजिटिव और निगेटिव टैग वर्ड पढ़ के जाना है, निगेटिव टैग वर्ड पढ़ के जाना है। बोले सर ये सब बता तो दिया आपने, पढ़े कहां से, कौन सी बुक खरीदे? बच्चा कुछ नहीं खरीदना, इतना करना है। देखो ये आपके सामने teachers Express सर्च करना है आपको यूट्यूब चैनल पे, यूट्यूब पे सर्च वाले ऑप्शन में teachers Express सर्च करना है, यानी कि आपके भाई का चैनल, और आ जाना है होम पेज लाइव वाले सेशन पे, होम वीडियो शॉर्ट लाइव वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। यह वीडियो जो है ना, ये आपके लिए मोर देन सफिशिएंट है, डेढ़ घंटे की वीडियो है, इसको देख लोगे पेडागोजी लगभग लगभग आपकी पूरी कंप्लीट हो जाएगी। एक पेडागोजी में, एक क्लास में मैंने पूरी पेडागोजी समाप्त की है। संस्कृत पैड इसको रट लिया तो 28 नंबर पक्का, ये वाली। और ये जो दो वीडियो हैं sanskrit pedagogy महामैराथन और ये, ये जो दो वीडियो हैं ये आपकी प्रैक्टिस कराएंगी। मतलब इसको पढ़ लो पेडागोजी के लिए, ये पूरी वीडियो पढ़ लो और इन दो से प्रैक्टिस कर लो, आपके 15 नंबर आपकी मुट्ठी में आ जाएंगे। जब आप ये वीडियो देख लें तब ना कमेंट करें, चैनल सब्सक्राइब कर लें। जब ये वीडियो देख लें तब ना कमेंट करें, और जब ये वीडियो पे आए तो कह दें हाँ सर मेरी नॉलेज इंप्रूव हो गई। तुम्हें खुद में लगेगा कि सर की, सर की बताई हुई बात बिल्कुल डट्टो सही है और मेरी नॉलेज बिल्कुल इंप्रूव हो रही है। आगे बात करते हैं बच्चा, अगर हम बात करें आगे आप सभी लोगों से, अब बचा 15 नंबर का खेल, यानी कि पैराग्राफ। दो पैराग्राफ आएंगे आपके, एक तो आएगा पद्यांश आ सकता है या गद्यांश आ सकता है, कुछ भी आ सकता है। ऐसा कतई नहीं कि गद्यांश ही आएगा कि पद्यांश ही आएगा, या तो पद्यांश आ सकता है, गद्यांश आ सकता है 7 नंबर का, और 7 नंबर का यानी कि एक गद्यांश और एक पद्यांश, एक सेट में, एक पेपर में, 30 नंबर के पेपर में एक आपका गद्यांश आएगा और एक पद्यांश आएगा। दो आपके आना तय है, एक 7 नंबर का और एक 8 नंबर का। इसमें क्या होता है बच्चा, डायरेक्ट 3 क्वेश्चन आपके पैराग्राफ से होते हैं। उसके बाद जो बचे हुए क्वेश्चन होते हैं वह संधि, समास, प्रत्यय और कारक, इतने टॉपिक आपको पढ़ के जाने हैं। 4 क्वेश्चन यहां मिलेंगे आपको और 3 क्वेश्चन आपके पैराग्राफ से आ गए यहां पे, तो 4 क्वेश्चन यहां पे। अगर आपने संधि, कारक, समास, प्रत्यय और हां बच गया कुछ टॉपिक, धातु और विभक्तियां, विभक्ति रूप, इतना पढ़ के जाओगे, एक नंबर की आना तय है, एक नंबर की ये आना तय है और एक नंबर का ये आना तय है और एक नंबर का ये आना तय है। संधि समास कभी पूछ लेता है, कभी नहीं पूछता है, लेकिन कारक, धातु, विभक्ति, प्रत्यय आना तय है, हर बार आता है, इस बार भी आएगा। ऐसा ही सेम टू सेम यहां पे 4 नंबर का और 4 नंबर का यहां पे, यानी कि आपको संधि, समास, प्रत्यय, कारक, धातु, विभक्ति के अलावा व्याकरण में कुछ ज्यादा वैज्ञानिकगिरी करनी नहीं है कि पता लगे संस्कृत व्याकरण पूरी पढ़ने बैठ गए तो तुम्हारा ctet नहीं निकलेगा। कई सारे लोग अपनी अपनी दुकानें चलाने के चक्कर में पूरी पूरी व्याकरण पढ़ा रहे हैं, वो आपका समय व्यर्थ कर रहे हैं। भैया सबसे पहले जाओ सिलेबस ctet की साइट पे जाओ, ctet dot nic dot in पे जाकर के ctet का सिलेबस डाउनलोड करो, यही सब कुछ दे रखा है, व्याकरण उसमें दे ही नहीं रखी तो तुम क्यों पढ़ोगे व्याकरण। ठीक है बच्चा, आप सभी लोग दोस्तों शाम 7 बजे से 9 बजे तक प्रैक्टिस कर सकते हैं teachers express प्लेटफॉर्म पर। सीडीपी का पीवाईक्यू कराया जा रहा है, एक एक सॉल्व पेपर को बहुत डिटेल में पढ़ाया जा, सिखाया जा रहा है। जितना बच्चा पार्टी मुझसे जुड़ेगा, पिछली बार लगभग 8000 से 9000 बच्चा ctet पास किया था teachers Express से, इस बार टारगेट है लगभग 30 से 40,000 बच्चा ctet का प्लेटफॉर्म teachers express platform से पास करे। Thank you class, जय हिंद क्लास। अगर वीडियो बेनिफिशियल लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस करिए। इसी तरीके से दोस्तों इंटरेस्टिंग और मोटिवेशन और आपकी सब्जेक्ट ओरिएंटेड मोटिवेशन बहुत कम देता हूं क्योंकि आप लोग बड़े हो और हमारी एज के ही हो, मोटिवेशनल वीडियो इस चैनल पर कतई ना के बराबर मिलेंगी, क्योंकि मैं समझता हूं कि हमारी भाई हैं और हमारे जितने भाई हैं और हमारी जितनी बहनें हैं वो खुद में सक्षम है, खुद मोटिवेट हैं कि दिन रात धीरे धीरे ये उम्र बढ़ रही है, लगता है जैसे सारी दुनिया सिमट रही है, एड़ी से लेके चोटी तक कर्जदार हो आप, बेरोजगार हो आप, बेरोजगार हो। माँ बाप का सहारा बनने की उम्र में भी, अरे माँ बाप के सहारे ही तो उम्र कट रही है। तो जब जो व्यक्ति खुद इतना ज्यादा मोटिवेट हो, उसको मोटिवेट की जरूरत नहीं, उसको सिलेबस पढ़ाने की जरूरत है। तो पढ़ो बच्चा सिलेबस। सिलेबस पढ़ने के लिए आपको चैनल सब्सक्राइब करना होगा, बेल आइकन को प्रेस करना होगा। मिलते हैं आप सभी लोगों से नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद साथियों, स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए, व्यस्त रहिए, अध्ययनरत रहिए।